नमस्कार दोस्तों, Harsh Ke Saath Raj यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, PunjabUniversity द्वारा एमफिल पीएचडी 2021 के लिए फॉर्म निकाले हैं। जो भी छात्र PunjabUniversity जो कि चंडीगढ़ में अवस्थित है, यहाँ से पीएचडी करना चाहते हैं, उनके लिए एक सुनहरा अवसर है। दोस्तों, अब मैं सीट के बारे में बता रहा हूँ, किन किन सब्जेक्टों में कितने सीटें आई हुई है। कुछ प्रमुख विषय के बारे में मैं एमफिल पीएचडी में कितने सीटें आई हुई है उसके बारे में बताऊँगा। तो आप स्क्रीन पर देखें दोस्तों, यहाँ पर लिखा गया है इकोनॉमिक्स में एमफिल में कोई सीटें नहीं है, एम पीएचडी में वन सीटें हैं। गांधीयन स्टडी में एमफिल में टेन सीटें हैं, टू सीटें पीएचडी में हैं। उसके बाद आप पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन में देखें, एमफिल में फोर सीटें हैं, पीएचडी में कोई सीटें नहीं हैं। पॉलिटिकल साइंस में एमफिल में कोई सीटें नहीं है, लेकिन पीएचडी में थर्टीन सीटें हैं। इसके बाद आप यहाँ देखें पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में एमफिल में फाइव सीटें हैं और पीएचडी में जो है फोर सीटें हैं। इसी के साथ आप सारे faculty subject by MPhil PhD के सीट के बारे में यहाँ पर देख सकते हैं। लिस्ट बहुत लंबी है, अगर मैं प्रत्येक सब्जेक्ट के बताऊंगा तो समय बहुत लग जाएंगे। दोस्तों, अब मैं एलिजिबिलिटी की बात करूं तो आप सभी जानते हैं कि जो छात्र जनरल कैटेगरी से आते हैं उन्हें मास्टर डिग्री में 55% मार्क्स, और जो छात्र एससी, एसटी, ओबीसी और दिव्यांगजन हैं उन्हें मास्टर डिग्री में 50% होने चाहिए। दोस्तों, स्कीम ऑफ टेस्ट की मैं बात करूं तो यहाँ पर स्पष्ट लिखा गया है the medium of examination shall be English only. लेकिन कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनके जो है मीडियम इंग्लिश, हिंदी, पंजाबी में भी होंगे। वो सब्जेक्ट हैं public administration, sociology, social work, police administration और म्यूजिक। ये सभी सब्जेक्ट में इंग्लिश, हिंदी, पंजाबी तीनों ही भाषा में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लेकिन इसके अलावे सब्जेक्ट में सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब मैं बात करूं कितने पेपर के एग्ज़ाम होंगे, तो दो पेपर के एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाएंगे। प्रथम पेपर जो होगा एक घंटा का होगा, क्वेश्चन जो होंगे फिफ्टी होंगे, कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। और सेकंड पेपर जो होगा वो सब्जेक्टिव होंगे, जिनमें दो आवर के जो है आपके पेपर होंगे, टोटल क्वेश्चन एट होंगे और मिनिमम जो है आपको फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे। तो आपको एग्ज़ाम प्रोसेस ध्यान में रखना है। इनके महत्वपूर्ण डेट के बारे में बता दूं तो आप यहां पर स्क्रीन पर देखें, छब्बीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस से लेकर सत्ताईस अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक इसके फॉर्म फिलअप होंगे। साथ ही साथ आपके एग्ज़ाम जो है यहाँ पर स्पष्ट लिख दिया गया है कि बारह सितंबर दो हज़ार इक्कीस संडे को कंडक्ट कराया जाएगा और एग्ज़ाम के जो सेंटर होंगे वो सिर्फ और सिर्फ चंडीगढ़ में होंगे। तो आपको ध्यान में रखना है, एग्ज़ाम सेंटर जो होंगे आपके चंडीगढ़ में होंगे। दोस्तों, रिजल्ट की मैं बात करूं तो आठ अक्टूबर से लेकर तेरह अक्टूबर के बीच आपके रिजल्ट जो है वेबसाइट पर अपलोड कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। आप इस चैनल पर बने रहें। Thank you, धन्यवाद।